समस्तेपुर जिले में जहां लगातार पुलीस एक तरप अपराधियों को गिरफतार कर कई मामलों का खुलासा करने में जुटी हुई थी उसे दोरान सुक्रबार के दोपार अपराधियों ने एक बार फिर फाइनांस कर्मी को अपना निसाना बनाया है जहां finance कर्मी से करीब 8 लाख रुपे की लूट का मामला सामने आया है पिली जानकारी के अनुसार ताजपुर्थाना च्छेत्र में भारत finance के कर्मी से हतियार बंद अपराधियों ने करीब 8 लाख रुपे लूट लिये है घटना के संबन में फाइनस कर्मी अमित कुमार ने बताया कि भारत फाइनस की ब्रांच से पैसा लेकर यूनियन बैंक पैसे जमा करने जा रहे थे इसी दोरान पीछे से एक पलसर बाइक पर सवार हतियार बंध अपड़ादी ने बैंक के पास से ही पिस्तल निकाल कर उन्हें डड़ा कर उनसे रुपई से भड़ा बैक छिन कर मुस्री घरारी की और अराम से चलते बने फाइनांस कर्मी अमीत ने बताया कि बैंक में करीब आठ लाक रुपई थे जिससे वे बैंक जमा करने जा रहे थे घटना की सूचना मिलते ही पुलीस की टीम मौके पर पहुँच कर मामले की चानवीर में जुट गई है ताजपूर्थाना के ऐसा इस रीसिंग ने बताया कि घटना की जनकारी मिली है एवाम चानवीर की जा रही है पहले हमनों चेकिन लगाए कि चेक कर रहे हैं तो इन लोगों ने तो बताया है आपके जानकारी में क्या नाम हो आपका से इसा है अजय सब्सक्राइब तो इस नहीं वाले थे उसी कर गया पीछे से फॉल्सर आया और यह आगे मतलब रोग करके आगे मेरे गारी के आगे लगा दिया और फिश्टल निकाला और हमको इस तरफ पकर दिया और हमसे बैग लेकर फिर पीछे ही बैग और हाग उसे नहीं अध्या पर फिर नहीं इसाने जान सब्सक्राइब करने के लिए जो कि दो मतलब एक मुझाख और प्रसाय को मारेज विंग विंवीक के जस्ट सामने मतलब पहले हमरे काड़ी के लिए मतलब जो दस रटा उधर लगा देता है तो हम लोग जैसे उधर आते हैं वो दस रटा के जस्ट सामने ही एक मतलब पंसर पर तीन मतलब आदमी बैठे हुए ते जो के हैं मतलब हम लग को अधियार के बल से वो लगवा आट लाक के करीब एम आप क्या है उसमें मतलब रांश क्रिडिट बनी जाए तो ब्यान पी न्यूज के लिए समस्ते पूर से समवाद अधाता दिव्यान सुराई की रिपोर्ट